एक्सप्रेशन फॉर मैक्समम रेंज देखो एक पॉइंट को समझते हैं मैक्समम रेंज का मतलब है कि मैं यह चाहता हूँ कि किसी भी प्रोजेक्टाइल को जब गेरा जाए तो ग्राउंड के ऊपर दूरी मैक्समम ठीक तो मैक्समम रही जाए जैसे इमाजिन करो एक यह मैं जैवलिन थ्रू उसमें वो नीरा चुपड़ा नंबर वान है तो उसमें बेसिकली क्या सीखाया जाता है जब आप उस प्रोजेक्टाइल को फेंकते हैं तो वह बहुत हाइट अटेन कर ले वह अच्छी बात निया क्योंकि गेम दूरी की है उसमें यह चेक होता है कि तो मैक्सम तो मैक्सम दूरी पे जाए तो कोई स्टूडेंट आया वो कैता जी एंगल ज्यादा रखो ताकि दूर की रहे ज्यादा ज्यादा कैसे रखो प्रॉब्लम है तो एंगल क्या होना चाहेगी रेंज मैक्सिम है रेंज का यह फॉर्मूल है आप विलॉसिटी को चेंज ना करें फोर गिवन विलॉसिटी कोश्चन हो रहे तो एंगल एड़स्ट कर सकते हैं एंगल ऐसा चूज करें कि साइन आफ यह पूरी वैल्यू अप अपने आप क्या चाहेगी मैक्सिमम और यह वन कब आएगा जब साइन अफ अंदर का एंगल क्या होगा 90 क्योंकि साइन 90 क्या होगा वन और अंदर का एंगल 2 थीटा जब 90 है तो थीटा क्या होगा 45 तो यह रूल है स्टैंडर् रूल है पंतालिस डिगरी के उपर उस जैप अगर मेरे पास 4 स्टूडेंट आएं वो बोलते हैं कि हम सारे जाधा से जाधा 20 मीटर पर सेकंड से एक बॉल को गिर सकते हैं अंगल आप बताओ क्या रखें कि वो बॉल मैक्सिम दूरी पर गिरे अगर कोई 30 रखेगा या कोई 60 रखेगा या कोई 80 रखेगा या कोई 45 होगा 45 यह रूल लिखें और यह भी लिखें साथ में मैक्सिमम रेंज का फॉर्मूला क्या बन जाएगा फिर अगर आपको रेंज मैक्सिमम चाहिए इसको उठा के वन पुट करना पड़ेगा बचा हुआ फॉर्मूला क्या बना वी स्क्वार बाई जी यह नोट कर लें य लिखें की मैक्सिमम रेंज निकालने कलिए या तो यह याद रखें कि अगल 45 डिगारी है या यह यह जी ली था फॉर्मूला यह याद रखेंników मैसिमम रेंज का फॉर्मूला भी इसकर बाई चाहिए ठीक है तो maximum range कब आएगी जब angle of projection क्या होगा 45 दूसरा ये जितने भी formula से हैं ये tower के top से जो हमने last time problem की थी उसमें निलगेंगे ये ground to ground के projection में लगेंगे top of the tower को कैसे solve करना है वो last lecture था हमने देख लिया कैसे करना है उसमें कोई formula निलगेगा उसमें y और x की question लगेंगी इसमें formula लग सकते हैं ये बहुत important result है range remains same अगर angle of projection theta या 90 minus theta हो मतलब अगर आपने एक projectile को 30 degrees से फेंका या आपने projectile को 90 minus 30 यानि की 60 से फेंका projectile same दूरी पे जाएगा यानि कि या तो आपने projectile को 10 degree पे गे रहा या 90 minus 10 कितना 80 पे गे रहा range same आईगी इसको proof देखो कैसे जब आपने theta पे गे रहा तो range का formula क्या derive किया था v square sin 2 theta by g लेकिन जब आपने 90 minus theta पे गे रहा तो क्यो ना ऐसा करें ऊपर वाले formula में theta को replace 90 minus theta इसे open करे 180 minus 2 theta मैंने आपको coordinates करवाई थे coordinate का क्या rule था अगर यह 180 है तो sin sin रहेगा और यह 2 theta यहाँ पर आजाएगा तो देखो check करो range का formula same है तो बस आप यह line लिख ले formula register में range remains same अगर angle of projection कितना है theta यह 90 minus theta यह line लिखे important line है